आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे बिहार के नए नवेले उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी के बारे में, जिन पर एक पॉपुलर कहावत फिट बैठ रहा है। वह कहावत है, बाप मर गए अंधेरे में और बेटा का नाम पॉवर हाउस, जिसका सीधे शब्दों में अर्थ होता है कि बाप से तो कुछ हो नहीं पाया, अब चले हैं बेटा करने। वैसे यह कहावत सम्राट चौधरी पे इसलिए फिट बैठ रहा है क्योंकि सम्राट चौधरी लगातार यह दावा कर रहे हैं कि वह lalu prasad yadav और tejashwi yadav को जड़ से उखाड़ कर फेंक देंगे, जिस पर ही यह कहा जा रहा है कि जिनके पिता lalu prasad yadav का कुछ उखाड़ नहीं पाए, अब उसका बेटा चला है lalu prasad yadav और tejashwi yadav को उखाड़ने। वैसे आपको बता दें कि सम्राट चौधरी लगातार यह प्रयास में लगे हुए हैं कि जिस तरह tejashwi yadav पॉपुलर हुए हैं उसी तरह वे भी हो जाएं, लेकिन सम्राट चौधरी यह भूल जा रहे हैं कि दूसरे पर कीचड़ उछालने से कोई पॉपुलर नहीं होता है, बल्कि अपनी खुद की छवि बनानी पड़ती है, जो tejashwi yadav ने अपने व्यवहार और कुशलता से बनाया है। वैसे सम्राट चौधरी का कैसा व्यवहार है यह सभी ने विधानसभा में ही अपने ही पार्टी के उस समय के स्पीकर विजय कुमार सिन्हा से तूतू मैमे करते देखा है। वैसे आजकल सम्राट चौधरी भी tejashwi yadav की तरह सरकारी नौकरियों की बात कर रहे हैं। खैर, सरकारी नौकरियों की बात करना अच्छी बात है, पर इस पर बात करने से पहले उनको यह बताना चाहिए कि जब जब उनको मंत्री बनने का मौका मिला है वे कितने लोगों को अपने विभाग से नौकरी दिए हैं। वैसे इस सवाल का जवाब सम्राट चौधरी के पास नहीं होगा, क्योंकि आज तक उनके और उनकी पार्टी भाजपा के पास युवाओं को नौकरी देने का विजन नहीं है। वो तो tejashwi yadav के विजन का ही देन है कि सारे नेता नौकरी नौकरी कर रहे हैं। वैसे सम्राट चौधरी जब से एनडीए की नई सरकार में उप मुख्यमंत्री बने हैं, तब से tejashwi yadav समेत राजद के सारे मंत्रियों के फाइल चेक करवाने की भी धमकी दे रहे हैं। खैर, सम्राट चौधरी को जो करना है करके देख लें, पर tejashwi yadav का बाल भी बांका नहीं होने वाला है। tejashwi yadav जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं वैसे ही आगे बढ़ते रहेंगे और 2025 में अपने दम पर मुख्यमंत्री भी जरूर बनेंगे। वैसे इस वीडियो पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।